आज हम सेहतमंद नुस्खे के फूड फॉर हेल्थ में बात करेंगे एक ऐसे सुपर फूड की जिसे अगर आपने सर्दियों में खा लिया तो आपको मिलेंगे इसके बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स, और ये है आंवला। आंवला एक ऐसा फल है जो स्वास्थ्य के लिए बहुत लाभकारी है। ये ना सिर्फ हमारे स्किन और बालों के लिए फ़ायदेमंद है, बल्कि इसे कई बीमारियों में एक औषधि के रूप में इस्तेमाल भी किया जाता है। आंवला में भरपूर मात्रा में fibre, antioxidant, potassium, iron, vitamin A, B, vitamin C होता है, जो हमें कई सारे लाभ देता है। आंवला का सेवन आप कई तरीके से कर सकते हैं, जैसे जूस बनाकर, पाउडर के रूप में, चटपटा अचार और मीठा मुरब्बा बनाकर। आंवला से जुड़ा एक घरेलू नुस्खा हम आपको आगे बताएंगे, लेकिन पहले जानिए आंवला से मिलने वाले फायदों के बारे में। रोजाना आंवला खाने से आंखों की रोशनी बेहतर रहती है। आंवला का सेवन करने से त्वचा की रंगत बनी रहती है। आंवला में एंटीऑक्सीडेंट होता है और एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर आहार कुछ प्रकार के कैंसर, हृदय रोग, टाइप टू मधुमेह, उम्र बढ़ने के जोखिम को कम करते हैं। आंवला के सेवन से ब्लड शुगर का स्तर जो है वो कंट्रोल में रहता है। आंवला में एंटीऑक्सीडेंट और पोटेशियम जैसे कई पोषक तत्व होते हैं जो दिल को स्वस्थ रखते हैं। इसके साथ ही आंवला हमारी इम्यूनिटी को भी बेहतर करता है। हम आपसे हमेशा कहते हैं कि कोई भी चीज़ जो फ़ायदा देती है वो नुकसान भी करती है। अगर आप आंवला का गलत तरीके से सेवन कर रहे हैं, गलत मात्रा में अगर आप आंवला खा रहे हैं, तो वो आपको स्वास्थ्य लाभ देने के बजाय बहुत सारे नुकसान दे जाएगा। और वो नुकसान क्या है, जानिए हमारे साथ। अगर आप आंवले और अदरक को एक साथ खाते हैं तो इसका खराब असर आपके लीवर पर पड़ सकता है। ज़्यादा आंवला खाने या इसका जूस पीने से आपके लीवर में एस जी पी टी की मात्रा बढ़ जाती है, जिसकी वजह से आपकी पाचन प्रक्रिया को परेशानी पहुंच सकती है। आंवला एसिडिक होता है, इसीलिए आंवला खाने से आपको पेट संबंधी परेशानी हो सकती है। तो आंवला का सेवन आप जब भी करें, कोशिश करें कि इसे खाली पेट ना खाएं, नहीं तो आपको कब्ज की परेशानी हो जाएगी। आंवला का सेवन आपके इम्यून सिस्टम को मजबूत करता है, लेकिन इसका लंबे समय तक सेवन करने पर शरीर में पथरी की संभावना बढ़ जाती है। यदि आपको हाई ब्लड प्रेशर या किडनी से संबंधित कोई भी परेशानी है तो आंवला थोड़ा लिमिट में ही खाएं। इसके सेवन से शरीर में सोडियम का लेवल बढ़ जाता है, किडनी की कार्यक्षमता भी प्रभावित हो सकती है। अगर आप रोजाना आंवला खाते हैं तो आपको पानी भी ज़्यादा से ज़्यादा पीना चाहिए ताकि कब्ज जैसी कोई भी दिक्कत ना आए। सेहतमंद नुस्खे के आज के सेगमेंट में अब बारी है एक घरेलू नुस्खे की। वो लोग जो पेट की किसी भी समस्या से परेशान हैं, जो कब्ज से परेशान हैं, ये नुस्खा उनके लिए है। और ये नुस्खा क्या है बता रहे हैं हकीम सुलेमान खान साहब।
ये पेट जो है बहुत परेशान करता है, बहुत सारी बीमारियां इससे फूटती है, ये बीमारियों की जननी है। तो धनिया, सौंफ धनिया, सौंफ, आंवला, मेथी दो दो सौ ग्राम लीजिए और इसमें सौ ग्राम या डेढ़ सौ ग्राम आप कलौंजी का नमक मिलाइए। नमक कलौंजी कहते हैं, कलौंजी का नमक कहते हैं, कलौंजी का रसायन कहते हैं या एस्टेक कलौंजी कहते हैं। ये असली लीजिए और इनको घर में पाउडर बनाएं और एक चम्मच सुबह, एक चम्मच शाम, इसे जब तक खाइए जब तक आपकी पूरी बीमारी अच्छी ना हो जाए।
वो लोग जो कब्ज से परेशान हैं वो ये नुस्खा आजमा सकते हैं। आपको करना बस यही है, 200-200 ग्राम धनिया, सौंफ, आंवला और मेथी ले लें, उसमें 150 ग्राम कलौंजी नमक मिला लीजिए। इसका पाउडर बनाकर एक चम्मच सुबह और एक चम्मच शाम को इसका सेवन करें। तो आज सेहतमंद नुस्खे में हमने बात की आंवला की, आंवला से मिलने वाले फ़ायदों के बारे में, उससे होने वाले नुकसान के बारे में। साथ ही साथ अगर आप कब्ज़ से परेशान हैं तो कब्ज़ की इस परेशानी में आंवला को आप किस तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं, उससे जुड़ा एक घरेलू नुस्खा भी हमने आपको बताया। तो आज सेहतमंद नुस्खे में इतना ही। जल्द आपसे मुलाकात होगी। खुश रहे, तंदुरुस्त रहें।